जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले कुछ दिनों में राहुल गांधी ने लगातार और बार-बार भाजपा के ऊपर अडानी को लेकर काफ़ी सारे आरोप लगाए थे। कई लोगों का इस मामले में कहना था कि भाई भाजपा अगर कोई गलती नहीं कर रही तो इसको लेकर भाजपा जवाब क्यों नहीं दे रही। ऐसा ही एक मामला पिछले कुछ सालों में राफेल को भी लेकर चला था। तब राहुल गांधी ने राफेल को लेकर हाहाकार मचा दिया था कि भाई राफेल डील में ये हुआ है, राफेल डील में वो हुआ है, लेकिन प्रमुख तौर पर किसी भी चीज़ को सिद्ध नहीं कर पाए थे और आखिर में जो मामला था वो अब गायब हो चुका है। अब ऐसे में चुनाव नज़दीक आने के साथ ही राहुल गांधी के पास फिलहाल एक भी ऐसा मुद्दा नहीं है जिसको कि लेकर वो भाजपा को घेर सके। तो ऐसे में अब उन्होंने राफेल के बाद में चुन लिया था अडानी को। इस पूरे मामले में एक और अच्छी बात यह हुई, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट भी आ गई अडानी को लेकर, जिससे कि राहुल गांधी के इस पूरे तथ्य को हवा देने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिल गई। लेकिन अब फाइनली भाजपा की तरफ से भी राहुल गांधी की इस माकूल बात को लेकर जवाब निकलकर सामने आया है। Nirmala Sitharaman ने, जो कि हमारे देश की फाइनेंस मिनिस्टर भी हैं, उन्होंने जिस तरीके से राहुल गांधी को लताड़ा है वो साफ तौर पर ही बताने के लिए काफ़ी है कि राहुल गांधी को फिलहाल अपने ऊपर लगे हुए मानहानि के केसेस के ऊपर ध्यान देना चाहिए, ना कि इन सब बातों के ऊपर। लेकिन इस खबर में आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आप लोगों ने मेरे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे कि मेरे आने वाले सभी वीडियोज़ के अपडेट आपको डायरेक्टली मिल सके। अब बात करते हैं राहुल गांधी के इस मामले के बारे में। तो देखिए, केंद्रीय वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman लगातार अपने आप को काफ़ी ज़्यादा इन चीज़ों से एक्सपोज करती ही रहती हैं। अब इस बार उन्होंने राहुल गांधी के सामने खुद को रख दिया है। केंद्रीय वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने कहा है कि राहुल गांधी अडानी का नाम लेकर भाजपा पर आरोप लगाते रहते हैं, लेकिन सच बात यह है कि Congress ने बिना किसी टेंडर के विझिंजम बंदरगाह अडानी को दिया था। सीतारमण ने कहा कि भाजपा ने अडानी को कभी भी अनुचित लाभ नहीं दिया। राहुल गांधी प्रधानमंत्री पर झूठे आरोप लगाकर बार-बार अपराध कर रहे हैं, जो जाहिर सी बात है सही नहीं। Nirmala Sitharaman ने 6 अप्रैल को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और कहा कि राहुल गांधी को लगता है कि अडानी को सभी चीजें दे दी गई, ये सच नहीं है। सच्चाई यह है कि Congress ने थाली में सजाकर विझिंजम बंदरगाह अडानी को दे दिया था। ये किसी टेंडर के आधार पर नहीं दिया गया था और अब वहां Congress की सरकार नहीं बल्कि सीपीएम की सरकार है। उन्हें इस बारे में सवाल पूछने और केरल सरकार से इस आदेश को रद्द करने की मांग करने से किसने रोका है? वायनाड से हैं भी वैसे भी। खैर, Nirmala Sitharaman ने आगे कहा कि मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि राहुल गांधी प्रधानमंत्री पर निराधार आरोप लगाकर बार-बार अपराध कर रहे हैं। राहुल गांधी ने साल 2019 में भी ऐसा ही किया था, अब फिर से वो वही सब कर रहे हैं। उन्होंने सवाल उठाते हुए कहा कि साल 2013 में जब प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह विदेश में थे तब राहुल गांधी ने एक अध्यादेश को बकवास बताते हुए फाड़ दिया था और उसे कूड़ेदान में फेंक दिया था। राजस्थान में भी अडानी को पूरा का पूरा सोलर पावर प्रोजेक्ट दे दिया था। राहुल गांधी सोलर प्रोजेक्ट को रद्द कराने से आखिर क्यों बच रहे हैं? वो मोदी अडानी भाई भाई चिल्लाते रहते हैं, राजस्थान में ऐसा वो क्यों नहीं कर रहे? जाहिर सी बात है वहां पर Congress की सरकार है। सीतारमण ने राहुल गांधी पर हमला बोलते हुए कहा कि वो छत्तीसगढ़ में भी ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे? अगर साठगांठ वाला पूंजीवाद कहीं हो रहा है तो ये सिर्फ Congress की सत्ता वाले राज्यों में ही हो रहा है। इस पर राहुल गांधी एक शब्द भी नहीं बोलते। अगर वे प्रधानमंत्री पर आरोप लगा रहे हैं तो वे मतलब जाएं और अपनी ही सरकारों के आदेशों को रद्द करें। वित्त मंत्री ने कहा कि पहले तो वे झूठे आरोप लगाते हैं और फिर उसे 100 बार दोहराते हैं।
इसके बाद भगवान से प्रार्थना कर इसका लाभ उठाने की कोशिश भी करते हैं। उन्होंने कहा कि साल 2019 में राफेल को लेकर प्रधानमंत्री पर दिए गए अपने बयानों के लिए राहुल गांधी को सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगनी पड़ी थी। Nirmala Sitharaman ने आगे कहा कि राहुल पर माफी मांगने से पहले राहुल गांधी को आरएसएस के खिलाफ गलत बयानबाजी करने के लिए लिखित में माफी मांगनी पड़ी थी। उन्होंने कहा कि अब आज कह रहे हैं कि वो गांधी हैं, सावरकर नहीं। क्या राहुल गांधी ये भूल चुके हैं कि वो पहले दो बार माफी मांग चुके हैं? जाहिर सी बात है, राहुल गांधी इस समय जिस तरीके से राजनीति में सडनली सक्रिय होने की कोशिश कर रहे हैं, वो ये बताता है कि उनकी छटपटाहट इस समय काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। किसी भी तरीके से कोई ग्राउंड उनको मिल नहीं रहा है कि वो भाजपा सरकार को घेर सकें, और जिन मुद्दों के ऊपर वो भाजपा सरकार को घेरने के लिए जा रहे हैं वो मुद्दे इतने छोटे हैं कि वो कहीं ना कहीं उस ग्राउंड लेवल पर ही खो जाते हैं। ऐसे में कोई एक ऐसा बड़ा और वैश्विक मुद्दा नहीं मिल रहा है जिसको लेकर वो भाजपा के सामने सवाल खड़े कर सकें। वो विदेश जाते हैं, विदेशों में जाकर भाजपा की सरकार और उसके कामकाज के ऊपर सवाल उठाते हैं। वहाँ के लोग उनकी बातों को सुनकर उनको अप्रिशिएट कर कर तालियां ही बजा देते हैं, लेकिन वहाँ पर लोगों की तालियां बजाने से यहाँ के वोटों पर कोई असर नहीं पड़ता, बल्कि उल्टा लंदन में बैठकर राहुल गांधी ने जो भी कुछ बंदरबाट किया है उसका खामियाजा अब उनकी ही छवि को बिगड़ते हुए हमको दिखा, मतलब जो दिख रही है उनकी छवि बिगड़ते हुए साफ तौर पर दिख रहा है कि उसका खामियाजा क्या हुआ है। ऐसे में राहुल गांधी को कहीं ना कहीं अभी समझना पड़ेगा कि उनको आखिर किस तरीके से प्रोसीड करना है, क्योंकि अगर वो अभी भी इलेक्शंस को इसी तरीके से प्रोसीड करेंगे तो कहीं ना कहीं 2024 भी उनके लिए मुश्किलात ही पैदा करेगा। और मेरे हिसाब से तो कोई और अगर नेता होता, इतना हारने के बाद वो खुद ही चुनाव से संन्यास ले चुका होता, लेकिन राहुल गांधी इतने ज़्यादा मोटिवेटेड हैं कि वो इन सब चीज़ों का ठीकरा दूसरों के ऊपर फोड़ने में बिल्कुल भी देर नहीं लगाते। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है comment करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।